जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आज की क्लास जो है कार्य और समय की हमारी क्लास है और इस क्लास को आपने ध्यान से सुनना है कि आ, और दूसरा मैं कहूँ तो ये क्वेश्चंस जो हैं वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने जा रहे हैं, क्योंकि कॉम्पिटिटिव लिहाज पर अगर मैं जाऊँ तो तो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ये work and time, most important रहता है ये work and time. कई पेपर्स हैं, चाहे अग्निवीर का, पटवारी का, पुलिस का, कोई भी पेपर ले लीजिए, किसी भी कॉम्पिटिटिव का, किसी भी सरकारी नौकरी के लिए तैयारी के लिए, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो कि हर कॉम्पिटिटिव लिहाज में जो है यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। तो I hope आप मेरी बात को जो है अच्छे से अंडरस्टैंड कर रहे हैं। आपने ये टाइप्स जो हैं वो कवर करने हैं आराम आराम से बैठ के, ठीक है जी। तो पहला क्वेश्चन ये आ रहा है, तो ये क्वेश्चन कैसा है देखिए, पंद्रह आदमी, ठीक है, क्या लिखा है, पंद्रह आदमी जो हैं आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करके, पंद्रह आदमी आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करके जो हैं दस दिन में एक बांध बनाते हैं। ये जो दस दिन में बांध बना रहे हैं ना, वो तो कोई बात नहीं, मगर एक बांध बना रहे हैं ना, ये इसका work है। किसका work है? पंद्रह आदमियों का। और मैंने क्या कहा है, work हर बार ना नीचे आता है, ठीक है। बारह आदमी दस घंटे काम करके कितने दिनों में बांध को बना लेंगे, कितने दिनों में बांध को बना लेंगे, यानी कि सेम बांध ही, एक ही बांध को बना लेंगे। दोनों कंडीशंस जो है ना वो सेम की सेम ही रह रही है, बस पूछने का तरीका जो है ना वो बदलेगा। जब तरीका बदलेगा तब व्यक्ति जो है या क्वेश्चन जो है वो इसमें बच्चे सभी के सभी फंसेंगे। तो मेरा एक याद रखिएगा, M1 व्यक्ति T1 घंटे D1 दिनों में W1 कार्य करते हैं, तो W1 हर बार नीचे लिखना, आपने work नीचे है। वैसे ही M2 व्यक्ति T2 घंटे D2 दिनों में W2 कार्य करते हैं। ये आपने रखना है कि दो पार्टी हैं, एक पार्टी जो है वही काम जो है दूसरी पार्टी उसी काम को उतने ही समय, उतने ही टाइम, उतने में ही कवर करेगी। तो इसमें क्या कहा है, बारह आदमी, सॉरी पंद्रह आदमी थे, बारह नहीं थे, पंद्रह आदमी हैं।
ठीक है, पंद्रह आदमी आठ घंटे प्रति कार्य करके दस दिन में, देख सकते हो आप, एम वन व्यक्ति टी वन घंटे डी वन दिनों में कितने बाँध बना रहे हैं, एक बाँध बना रहे थे, इसलिए मैंने एक लिख दिया पॉइंट में। इक्वल टू बारह आदमी दस घंटे कितने दिनों में, दिनों में यानी कि डी टू हमें नहीं पता, बाँध बनाएँगे यानी कि सेम एक ही बाँध बनेगा, तो एक से एक ये तो इग्नोर हो गया, आपको पता ही है, ठीक है। अब डी टू की वैल्यू निकालनी है तो आपको पता है पंद्रह गुना आठ गुना दस बटा बारह गुना दस, दस से दस के, ठीक है, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, तीन एक कम तीन, तीन पंचे पंद्रह, तो कितने दिनों में कार्य हो जाएगा, दस दिनों में कार्य हो जाएगा। कितने दिनों में हो जाएगा बेटा, दस दिनों में जो है वो ये कार्य हो जाएगा, यानी कि बाँध जो है वो तैयार हो जाएगा अगर बारह आदमी रोजाना दस घंटे ही कार्य करें तो। ये आपने मेथड याद रखना है। एक और क्वेश्चन उठाते हैं, <clears throat> मजदूरों पर है। चौबीस मजदूर आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करके एक सड़क पंद्रह दिन में बना लेते हैं। मैंने कैसे कैसे फॉर्मूला बताया, एम वन व्यक्ति टी वन घंटे डी वन दिनों में डब्ल्यू वन कार्य करते हैं, एम टू व्यक्ति टी टू घंटे डी टू दिनों में डब्ल्यू टू कार्य करेंगे। अब जो वैल्यू है वहाँ की वहाँ ही भरनी है सटीक करके। अब पढ़ो इस क्वेश्चन को, चौबीस मजदूर आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करके पंद्रह <clears throat> दिन में बना लेते हैं सड़क को, ठीक है। तो ये पहले वाले की बात हो रही है, तो हम पहले वाले में ये सारी वैल्यूज भरेंगे। चौबीस आदमी आठ घंटे में पंद्रह दिन में जो है एक सड़क बनाते हैं, इसलिए मैंने नीचे एक लिखा। अड़तालीस मजदूर, अब ये दूसरे वाले की चल पड़ी, ठीक है, ये वाली लाइन जो दूसरे के लिए। अड़तालीस मजदूर छह घंटे प्रतिदिन कार्य करके तीन गुनी सड़क कितने दिन में बनाने के, तीन गुनी मतलब जहाँ पे एक था वहाँ पे तीन हो गया, तीन गुनी सड़क हो गई यानी कि काम हो गया, पर कितने दिन में बनाएँगे, तो डी टू आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है जी। आई होप कि आपको ये तो वैल्यूज पुट करना तो आ ही गई होंगी। अब इसकी कैलकुलेशन करिए और आप डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, ठीक है जी। <clears throat> तो D two is equal to चौबीस गुना आठ गुना पंद्रह बटा अड़तालीस, ठीक है जी, और गुना दो, तो आठ एकम आठ, आठ छह के अड़तालीस और छः एकम छः, छः चौके चौबीस, दो एकम दो, दो दूनी चार और पंद्रह दूनी कितना आएगा? तीस। कितना आएगा? पंद्रह दूनी तीस। कितने दिन में होगा? तीस दिन में जो है वो तीन गुना बांध जो है, सॉरी सड़क जो है वो बना लेंगे। ये है मेन सवाल, ठीक है। बहुत बढ़िया से आपने इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनना है, ध्यान से करना है, ठीक है प्यारे बच्चों। अगला सवाल, आठ महिलाएं, सेम क्वेश्चन आता है इसी टाइप का, कई कॉम्पिटिटिव्स में आएगा। एम वन व्यक्ति टी वन डी वन, मैंने जैसे आपको ये मेथड बताया है, बस इसी मेथड को आपने याद रखना है। इसमें आपकी इनकम भी आ सकती है, इनकम भी हमारा Work ही होगा, ठीक है बच्चों। D two over W two, question पढ़ना शुरू करते हैं। क्वेश्चन फार्मूला मैंने लिख दिया है, क्या लिखा है? आठ महिलाएं प्रतिदिन कार्य करके छह दिन में सौ ढलियां बनाती हैं, ठीक है। ढलियां मतलब यानी कि क्यारियां टाइप के। आठ महिलाएं दस घंटे प्रतिदिन कार्य करके छह घंटे में कितनी ढलियां बनानी है? सौ। तो सौ ये जो है ये Work है, उनके द्वारा किया गया, इसलिए नीचे लिखा है मैंने, ठीक है। कितनी महिलाएं, अब महिलाएं नहीं है, कितनी महिलाएं हैं, इसलिए एम टू आपको निकालना है। आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करके बारह दिन में, कितने दिन में? बारह दिन में कितनी ढलियां बनाएंगी? दो सौ ढलियां। और दो सौ जो है वो कहां पे आएगा सर? नीचे आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि वो हमारा Work है। क्या है? Work है, तो दो सौ नीचे आएगा। I hope कि आपको वैल्यूज पुट करना आ रही होंगी। वैल्यूज आ गई तो मेन तो आगे कुछ भी नहीं है, कैलकुलेशंस हैं, ठीक है। तो कैसे करेंगे? सौ से सौ गया, ठीक है, दो बज के दो से गया तो चार आठ, ठीक है। तो M two is equal to आठ गुना दस गुना छः और चार गुना बारह, ठीक है। चार एकम चार, चार दूनी आठ, छः एकम छः, छः दूनी बारह, दो से दो गया, तो एम टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी? एम टू की वैल्यू आ जाएगी बेटा टेन। एम टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी? दस। तो करेक्ट आंसर जो है वो दस आएंगी। दस महिलाएं जो हैं अगर आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करें बारह दिन तक तो दो सौ ढलियां बना सकती हैं। तो ये इसका सही आंसर रहेगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
क्वेश्चन क्या कहता है, पढ़िए ध्यान से। 50 व्यक्ति हैं, 10 दिन में 100 मीटर लंबी और 50 मीटर चौड़ी सड़क बना रहे हैं। क्या बोला है, फिर से पढ़िए इसको। 100 मीटर लंबी और 50 मीटर चौड़ी और 10 मीटर गहरी खाई खोदते हैं। ये सारा का सारा क्या चीज है, ये काम है बच्चों। क्या है, काम है, इसलिए हम ये हर बार नीचे लिखते हैं। फॉर्मूला आपको याद रहना चाहिए, M one T one D one over W one equal to M two T two D two over W two. ठीक है, तो 50 आदमी किसी काम को 10 दिन में कर रहे हैं और वो क्या काम कर रहे हैं, 100 मीटर चौड़ी यानी कि लंबी, 50 मीटर चौड़ी और 10 मीटर गहरी जो है वो उन्होंने खाई खोदी है। इसी प्रकार से 100 आदमी 30 दिन में ओवर 50 मीटर चौड़ी और गहरी, लंबाई नहीं दी है तो लंबाई ये लिख दी एल, जैसे मैंने 100 लिखा था लंबाई के लिए, 25 चौड़ी और गहरी कितनी है 15। तो आपको लंबाई इस प्रकार से निकालनी है। ठीक है, लंबाई नीचे क्यों आई, क्योंकि वो Work है, कार्य है, तो उसको हमने नीचे ही लिखना है, कार्य नीचे ही आता है। जैसे कि मैंने अगर पहले वाले में लिखा Work, तो Work के केस में 150 इंटू टेन जो है वो इसीलिए लिखा length into breadth into height, एक पूरा Work किया है, खड्डा खोदा है किसी ने। अब इसको कैलकुलेट कर लीजिए, कैसे करेंगे, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, ठीक है जी, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, ठीक है जी, आपने भी इसी प्रकार से जो है कर सकते हैं। 50 से 50 गया, <clears throat> ठीक है, तो L किसके बराबर आ गया बच्चों, 100 गुना 8, तो L की बनी 800, यानी कि लेंथ कितनी आएगी 800 मीटर। कितनी आएगी बेटा, 800 मीटर। कैलकुलेशन अपनी अपनी है, सभी अपनी अपनी कैलकुलेशंस करिए, तो जितना जल्दी से ज्यादा कैलकुलेशन करेंगे उतना बेहतर आपको समझ भी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राम श्याम मोहन ने एक खाई जो है वो अलग-अलग, ठीक है, खुदाई की है, नाली की खुदाई अलग-अलग 10, 12 और 15 दिनों में पूरी कर लेते हैं। तीनों एक साथ खुदाई करना शुरू करते हैं, परंतु <clears throat> परंतु क्या हुआ है, परंतु दो दिन बाद श्याम काम छोड़कर चला जाता है। दो दिन बाद काम श्याम छोड़कर चला जाता है। अब शेष काम जो है राम और मोहन कितने दिन में करेंगे? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। राम और मोहन कितने दिन में करेंगे? देखिए अब काम है तीनों ने किया है, कितने दिन काम किया है? दो दिन का तो मुझे पता है कि अगर हम काम कर रहे हैं, तीन व्यक्ति हैं काम कर रहे हैं, तो दो दिन बाद अगर मैं काम छोड़कर जाता हूं तो दो दिन तो मैंने काम किया। कितने दिन काम किया? दो दिन काम किया। और हर किसी व्यक्ति का अगर एक दिन का काम की बात करें तो एक बटा दस होता है, तो हमने तीनों ने किया है तो एक बटा, इसलिए प्लस हो जाएगा। ठीक है जी, इतना तो मैंने आपको समझाया ही था। ठीक है, I hope कि आपको ये तीनों का काम समझा रहा है। मैं इक्वेशन बनाना सिखा रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा कि ये हमारा एक दिन का काम है, तीनों ने जब मिलके किया। जब मैंने इसको मल्टीप्लाई दो कर दिया तो इसका मतलब हो गया कि ये दो दिन का काम है हम तीनों का, मगर जितना मैंने काम किया तो ठीक है, उसके बाद मैं काम छोड़कर चला गया, तो शेष काम दो व्यक्तियों ने किया जिनका नाम राम और मोहन है। अब राम और मोहन ने जो है दस और पंद्रह दिन में काम किया था। ये मोहन है, राम और मोहन का पता लगना जरूरी है जी, ध्यान से देखिएगा वीडियो को। राम और मोहन ने जो है वो काम किया है जो टोटल काम का था, तो टोटल काम का कितना था, एक्स मान लेते हैं। अब मुझे नहीं पता है कि उन्होंने कितना काम किया, पर राम ने और मोहन ने काम किया था, और राम और मोहन का जो कैलिबर है वो दस और पंद्रह का है, इसलिए मैंने एक बटा दस और एक बटा पंद्रह लिख दिया, जो कि इक्वल टू एक के बराबर होगा, क्योंकि कभी भी कार्य जो है वो जीरो नहीं होता, शून्य नहीं होता, इसलिए हम उसको एक के बराबर मानकर चलते। अब इसे आपने कैलकुलेट करना है और आंसर निकालना है x की वैल्यू, वही आपका आंसर होगा। साठ आ गया, छह इससे आ जाएगा, बारह पंजे साठ और पंद्रह चौके साठ, और ये दो है। ठीक है बेटा, आपने भूलना नहीं है, मैंने जैसे लिखा है ध्यान से रखिएगा। इसका एलसीएम लेंगे, तीस एलसीएम आएगा, तीन ही आ गया और इसका दो आ गया, x इक्वल टू वन। ठीक है जी, छः चार दस पाँच पंद्रह, ठीक है जी, पंद्रह बटा साठ गुणा दो है, ये याद रखिए गुणा दो है, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, दो एकम दो, दो दूनी चार, तो आपके पास एक बटा दो बच गया, तीन दो पाँच बटा तीस x equal to one और पांच एक कम पांच, पांच ही के तीस। तो आपके पास क्या रहा है प्यारे बच्चों, एक बटा दो जमा एक बटा छः, अब x लिखा है साइड में तो इसको ऊपर भी लिख सकते हैं, है ना, इक्वल टू एक। तो x बटा छः इक्वल टू एक माइनस एक बटा दो, दो माइनस एक बटा दो यानी कि एक बटा दो ही बचा, जो कि x बटा छः के इक्वल था। बस तो x बटा छः इक्वल टू एक बटा दो, दो एक कम दो, दो तीन छः, तो x की वैल्यू कितनी होगी तीन, x की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीन। तो उन दोनों ने कितने समय जो है काम किया, उन्होंने तीन दिन काम जो है वो किया और उतने समय में जो है वो पूरा किया जो बचा हुआ काम था। ये है क्वेश्चन की स्टेटमेंट, ध्यान से इसको देखना है, प्रैक्टिस करनी है। एक और क्वेश्चन लेंगे हम आ, इसी टाइप के, क्योंकि व्यक्ति छोड़कर जो जाते हैं उन क्वेश्चंस को हमें परफेक्ट करना है। एक बार फिर से देखिए, ए बी सी किसी काम को दस, पंद्रह और बीस दिन में करते हैं, ठीक है जी। तीनों ने एक साथ काम शुरू किया, प्रारंभ में दो दिन बाद ए छोड़कर चला गया, मतलब तीन बंदे थे, काम तीनों ने ही शुरू किया, ठीक है जी, और दो दिन के बाद जा रहा है ए, तीन दिन बाद जा रहा है बी, अब शेष काम सी कर रहा है, ठीक है। अब क्वेश्चन फिर से बदल गया, तो अब बताओ कि अब वो सी जो है अकेला इस काम को कितने दिन में पूरा करेगा। तो अब ये आया तीनों का अलग-अलग का काम, ठीक है, क्योंकि अलग-अलग समय पर व्यक्ति छोड़कर चले गए। पिछले वाले में क्या हुआ था, एक छोड़कर गया था, दो कर रहे थे, इसलिए मैंने यहां पर one by ten plus one by fifteen into x कर दिया कि दोनों का इकट्ठा कर दिया। मगर यहां पर क्या हुआ, ए जो है वो दो दिन बाद जा रहा है, तो दो बटा मैं उसका कैलिबर दस लिख दूंगा। क्यों लिख दूंगा? क्योंकि वो दो दिन तो उसने काम किया। अगर मैं वन बाय टेन लिखूंगा तो एक दिन काम किया, दो लिख दूंगा तो दो बटा दस काम किया। अब आप बोल रहे हो सर बी ने तो तीन दिन काम किया है, तो इसका मतलब हम तीन बटा पंद्रह लिखेंगे। मैं बोलूंगा बिल्कुल सही, तीन बटा पंद्रह ही लिखेंगे। मगर सी करता रहा, मगर उसका कैलिबर बीस का था, इसलिए मेरे को टोटल work नहीं पता, इसलिए मैंने उसका कैलिबर का क्या लिख दिया, एक्स लिख दिया, इक्वल टू वन। वन क्यों लिखा है, आपको आइडिया लग गया होगा, वन इसलिए लिखा है क्योंकि उसने टोटल work जो है वो हमारा किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है। तो इन तीनों का जो काम है वो किसके बराबर है, वन के इक्वल है, एक के बराबर है। एलसीएम ले लीजिए, साठ एलसीएम आ गया, छः दूनी बारह, पंद्रह चौके साठ, चार तीय बारह, बी तीय साठ, तीन एक्स इक्वल टू एक। साठ से गुणा कर देंगे तो तीन एक्स जमा चौबीस इक्वल टू साठ, चौबीस माइनस कर लीजिए साठ में से चौबीस, ठीक है जी, कितने रह गए, छः ये रह गए, तीन ये हो गए, ठीक है जी। तो x is equal to तीन से किया, तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, तो x ने टोटल कितने काम किया, कितने समय काम किया, बारह दिन काम किया। कितने दिन काम किया इसने, बारह दिन काम किया, ये इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है जी। तो ये इस तरीके से आपको क्वेश्चंस ध्यान में रखने हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए। ए बी सी किसी खेत की निराई को छत्तीस दिन, चौवंजा दिन, बहत्तर दिन कर लेते हैं और तीनों ने एक साथ आरंभ किया, परंतु निराई के आठ दिन पहले ए और बारह दिन पहले बी काम छोड़ देता है, तो निराई कितने दिन में हुई? यानी कि हर किसी ने जो काम है वो कुछ दिन पहले ही छोड़ दिया है, मतलब पूरे समय के होने से पहले छोड़ा है। तो अब यानी कि हर किसी, यानी कि ए है, ये बी है, ये सी है, ठीक है। तो अब निराई जो है किसी न किसी ने तो पूरी की होगी, लास्ट में नहीं दिया है तो इसका मतलब सी ने पूरी की है, ठीक है। तो हर किसी ने पूरा होने के आ, पहले छोड़ी है, ठीक है। कब छोड़ी है, पहले छोड़ी है। तो हम टोटल टाइम को एक्स मानेंगे, ठीक है बच्चों। तो हमारा क्या है, ए की अगर बात करेंगे तो छत्तीस थी उसकी टोटल, टोटल जो कैलिबर था, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे टोटल टाइम में से उसने कितने दिन पहले छोड़ दिया, आठ दिन पहले, तो x minus eight total calibre छत्तीस, टोटल टाइम बारह दिन पहले छोड़ा है इसलिए माइनस बारह और ओवर चौवन, ठीक है। अब सी ने तो बेचारे ने तो पूरा ही किया है, ठीक है ना, तो इसलिए टोटल ओवर बहत्तर, ठीक है, क्योंकि उसका कैलिबर वन बहत्तर का है, और इक्वल टू वन क्योंकि वर्क जीरो नहीं होता है। अब आपने इसे कैलकुलेट करना है, एलसीएम ले लीजिए, कितना आ जाएगा दो सौ सोलह, ठीक है। छत्तीस छः से करेंगे दो सौ सोलह हो जाते हैं, तो छः एक्स जमा अड़तालीस ऐसे चौवन को करिएगा, चौवन चौके दो सौ सोलह तो चार एक्स माइनस माइनस बारह चौके अड़तालीस और बहत्तर को करेंगे तो बहत्तर तीये दो सौ सोलह तो तीन एक्स इक्वल टू एक। दो सौ सोलह उससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दो सौ सोलह एक से मल्टीप्लाई करके, और इसको माइनस कर लीजिए तो कितना आ जाएगा तेरह एक्स माइनस छियानवे। तो तेरह एक्स इज इक्वल टू छियानवे, दूसरी साइड जाएगा तो प्लस कर दीजिएगा, दो सौ सोलह प्लस छियानवे तो कितना आ जाएगा बेटा thirteen x is equal to तीन सौ बारह, है ना। ठीक है, देख लेना एक बार मिस्टेक ना हो, तीन सौ बारह बटा तेरह, तो तेरह दूनी छब्बीस और बावन आगे, तेरह चौके, ठीक है जी, चौबीस, कितना आएगा चौबीस, इसका सही आंसर आएगा। और आपको इस प्रकार से जो है इसको तैयार करना है। तो ये हैं हमारे ये टाइप्स जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं इस क्वेश्चन के। ठीक है, आई होप कि आपको ये क्वेश्चंस अच्छे से क्लियर हुए होंगे। ठीक है, इस टाइप से जो है आपको ये क्वेश्चंस जो हैं वो कवर करने हैं। ठीक है, तो इसी प्रकार से हम और क्वेश्चंस के साथ टाइप्स लेकर आऊँगा मैं आपके साथ। तब तक के लिए आप बने रहिएगा हमारे साथ इसी चैनल पर। जय हिंद, जय भारत।